हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई बहुत ही अच्छी तरीक़ा से चल रहे होंगे। तो आज की इस वीडियो हम लोग bijganit के महत्वपूर्ण सूत्र पर चर्चा करने वाले हैं। ए प्लस बी का जो होल स्क्वायर होता है वो होता है A square plus two A B plus B square, या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं A square plus B square plus इधर लिख दीजिए टू ए बी। क्लियर है। उसके बाद ए प्लस बी का होल स्क्वायर का एक और formula होता है ए माइनस बी का whole square plus four A B. Clear है। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर का यहाँ पर दो formula हो गया। उसी प्रकार से ए माइनस बी का होल स्क्वायर का भी दो formula होता है, कुछ इस प्रकार से। ए माइनस बी का होल स्क्वायर का होता है A square minus two A B plus B square. इसी प्रकार से इसको हम ऐसे लिख सकते हैं A square plus B square minus two A B. इसी प्रकार से ए माइनस बी का होल स्क्वायर एक और formula होता है ए प्लस बी का whole square minus four A B. Clear है। यहाँ पर देखिए माइनस लगा हुआ था, यहाँ प्लस हो गया, यहाँ प्लस तो यहाँ माइनस, फिर प्लस, उसके बाद यहाँ माइनस तो यहाँ प्लस, यहाँ माइनस। क्लियर है। उसके बाद इसका पांचवा और छठा formula होता है, वो देखिए किस प्रकार से होता है। तो A square plus B square का formula होता है ए प्लस बी का whole square minus two A B. ठीक है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर और क्या लिखेंगे यहाँ पर plus two A B. Clear है। उसके बाद इसका सातवां formula कुछ इस प्रकार से होता है A square minus B square बराबर A plus B into A minus B. ठीक है। उसके बाद इसका आठवां formula होता है ए प्लस बी का होल क्यूब बराबर, ठीक है, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं A cube plus three A square B plus three A B square plus B cube. या एक और formula इसका होता है A cube plus B cube plus three A B, इन दोनों से कॉमन ले लेंगे तो इधर क्या बचेगा, ए प्लस बी बचेगा। क्लियर है। उसी प्रकार से इसका दसवां formula आप लोग देख लीजिए, ए माइनस बी का होल क्यूब। तो ए माइनस बी का होल क्यूब क्या होता है, ये होता है A cube minus three A square B plus three a b square minus b cube. और इसी को हम ऐसे लिख सकते हैं a cube minus b cube. इन, इनमें से क्या करेंगे, माइनस कॉमन ले लेंगे थ्री ए बी, तो अंदर में क्या बचेगा, ए माइनस बी, इस प्रकार से होता है। बारह नंबर का formula है a cube plus b cube बराबर, तो इसका formula होता है ए प्लस बी का whole cube minus three a b into a plus b. और इसका एक और formula होता है, ठीक है, इसी से formula निकल जाएगा। इसमें से ए प्लस बी हम कॉमन ले लेते हैं तो क्या बचेगा अंदर में, अंदर में बचेगा ए प्लस बी का whole square. A plus B का होल स्क्वायर होता है a square minus two a b, a square plus two a b plus b square, उसमें से थ्री ए बी घट जाएगा तो क्या बचेगा, a square minus a b plus b square. उसके बाद है अगला formula a cube minus b cube बराबर, तो a cube minus b cube का formula होता है ए माइनस बी का होल क्यूब और plus three a b into a minus b. और इससे ए माइनस बी अगर हम कॉमन ले लेते हैं तो इसका एक नया formula बन जाएगा a minus b into a square plus a b plus b square. Clear है। इसका सोलह नंबर का formula हो जाएगा a plus b plus c का होल स्क्वायर, तो इसका formula होता है a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a, इस प्रकार से। उसके बाद सत्रह नंबर का formula इसका हो जाएगा a square plus b square plus c square minus two a b minus two b c plus two a c. Clear है। उसके बाद अठारह नंबर का इसका formula हो जाएगा a square plus b square plus c square plus two a b minus two b c minus two a c. उसके बाद उन्नीस नंबर का इसका formula हो जाएगा a square plus b square plus c square minus two a b plus two b c minus two a c. तो इस प्रकार से bijganit का महत्वपूर्ण सूत्र हम बताए हैं। आप लोग इसको क्या कर लीजिए, याद कर लीजिए, या फिर वीडियो को रोक रोक के आप लोग इसको लिख लीजिए, ठीक है, क्योंकि आपको formula याद रहेगा तब आप आसानी से सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।